हेलो my dear friends, नमस्कार। Welcome to online GYAN BY ANAND। तो फ्रेंड्स, आज का समाचार जो है हमारा वो है उत्तराखण्ड में भर्तियों से संबंधित। जैसा कि दोस्तों आप लोग अवगत होंगे, हमारे चैनल के द्वारा आपकी किसी भी स्टेट की भर्ती आए, चाहे राज्य सरकार के द्वारा कोई भर्ती का समाचार आए, चाहे केंद्र सरकार के द्वारा कोई भी भर्ती का विज्ञापन रिलीज हुआ हो या आने वाला हो, उसका समाचार आपको तत्पर देने का प्रयास हमारे चैनल के द्वारा रहता है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो दोस्तों, हमारे चैनल को आप नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करिएगा। बगल में आपको घंटे का निशान दिख रहा होगा, उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन जरूर करिएगा दोस्तों। साथ ही साथ यदि आप हमारे सोशल मीडिया लिंक से भी जुड़ना चाहते हैं, जैसे व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, उसकी भी लिंक नीचे पड़ी हुई है। तो आज का समाचार जो है हमारा वो है शिक्षा जगत से संबंधित। जो भी हमारे गेस्ट टीचर थे दोस्तों, 2015 के बाद बेरोजगार हो चुके थे, अब उनको दोबारा सेवा का मौका उत्तराखण्ड सरकार देने वाली है। इसके लिए आज शिक्षा जगत की यह सबसे बड़ी खबर में से एक मानी जा रही है। तो जानने का प्रयास करते हैं इस पूरी न्यूज़ को, और लास्ट में आपको विश्लेषण भी कराएंगे इस पूरी न्यूज़ का, उसको भी जरूर सुनिएगा आप। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो बेरोजगार हो चुके गेस्ट के लिए खुशखबरी, जल्द ही फिर से मिलेगी बहाली। तो उत्तराखण्ड सरकार ने एक अहम कदम उठाया साथियों। जो गेस्ट टीचर हमारे साथ हमारे उन स्कूलों में जुड़े हुए थे जहां पर अभी शिक्षकों की कमी है और उनकी सेवा पिछले मंथ, पिछले साल बहाल हो चुकी थी। अब उत्तराखण्ड सरकार ने एक और कदम उठाया दोस्तों। स्कूल जैसे ही इस कोरोना काल के बाद खुलते हैं तो उनको दोबारा सेवा का मौका दिया जाएगा। तो 2015 से बेरोजगार हो चुके घर बैठे गेस्ट टीचरों के लिए खुशखबरी है। जी हाँ, शिक्षा विभाग जल्द से खाली पड़े शिक्षकों के पदों पर पूर्व में सेवाएं दे चुके गेस्ट टीचरों की भर्ती करने जा रहा है। शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे जी का कहना है कि जल्द ही शिक्षा विभाग काउंसलिंग कराकर जितने भी शिक्षकों के पद खाली हैं उन पर पूर्व में सेवाएं दे चुके गेस्ट टीचरों की भर्ती की जाएगी। माना जा रहा है कि जैसे ही इस कोरोना काल के बाद स्कूल खुलेंगे, स्कूलों में जितने भी पद खाली हैं उन पर गेस्ट टीचरों के माध्यम से भरा जाएगा। तो दोस्तों, एक सुखदाई खबर है गेस्ट टीचरों के लिए, एक दुखदाई खबर है उन अभ्यर्थियों के लिए जो एलटी जैसे परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट सरकारी एग्ज़ाम की। तो एक दुखदाई खबर भी है दोस्तों, क्योंकि उत्तराखण्ड सरकार वैकेंसी तो निकाल नहीं रही है, जहाँ पे रिक्तियाँ हैं वहाँ पर गेस्ट टीचरों के माध्यम से पदों को भर रही है। तो एक बार सुकून भरी खबर उन अभ्यर्थियों के लिए है जो 2015 से सेवाएं दे चुके हैं गेस्ट टीचरों की, और अब वह अपनी सेवा से बहाल हो चुके थे। अब उत्तराखण्ड सरकार उनको फिर एक बार मौका देने वाली है। दोस्तों, इसके रिगार्डिंग आपका कोई भी प्रश्न हो, कोई भी सुझाव हो, आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बता सकते हैं। यदि आपका इसके रिगार्डिंग भी कोई प्रश्न है तो उसको भी कमेंट में ज़रूर बताएं, उसका भी हम समाधान करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों यदि आपको उत्तराखण्ड की हर भर्ती से अपडेट रखना है या रहना है तो आपको दोस्तों हमारी पिछले लेक्चरों को भी ज़रूर देखना है, क्योंकि उसमें भी आपके लिए बहुत ही अच्छी भर्तियों के समाचार हमने लिंक आपके प्रोवाइड डिस्क्रिप्शन में कर रखी है, वहाँ से जाकर उनको भी वॉच ज़रूर करिएगा ताकि आपको पता चले उत्तराखण्ड में कब किस समय कौन सी भर्ती आने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका आपका दिन शुभ हो।
बने रहने के लिए वीडियो।
जय देवभूमि।